हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property gurukul में आपका हार्दिक स्वागत। और आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इंटरेस्टिंग टॉपिक का मतलब ये है, मैं एक किताब के ऊपर आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ जो लिखी है रॉबर्ट टी कियोसाकी ने, और किताब का नाम है if you want to be rich and happy do not go to school. ये जब मैंने रिच डैड पुअर डैड किताब पढ़ रहा था मैं, तो उस किताब के मेरा ख्याल 159 पेज पे इस किताब का उसने जिक्र किया था। तो टाइटल इतना बढ़िया, if you want to be rich and happy do not go to school, मेरे को बहुत अट्रैक्ट किया टाइटल ने। तो फिर मैं ये किताब मंगवाई। ये किताब है if you want to be rich and happy do not go to school. ये देखो, if you want to be rich and happy do not go to school. ये रॉबर्ट टी कियोसाकी ऐसी बात क्यों कर रहा है, उसके बारे में आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ। वो कहता है कि यदि आपने अमीर बनना है और खुश रहने की टेक्निक सीखनी है तो स्कूल में नहीं जाना। क्यों नहीं जाना? क्योंकि वो कहता है because they don't teach us. हमें स्कूलों में ये पढ़ाया ही नहीं जाता जो ज़िंदगी में असली चीज़ें हमारे काम आने वाली हैं। उसमें काम आने वाली चीज़ों में क्या है, सबसे पहले अबाउट फाइनेंस। फाइनेंस के बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता, कुछ मतलब छोड़ के, कुछ बातों को छोड़ के, कहीं कोई स्ट्रीम को छोड़ के, उसको बिना कहीं नहीं पढ़ाया जाता। जो मैं जैसे जो स्कूल में कॉलेजों में जैसे ही पढ़ा हूँ, कॉलेज में कभी नहीं गया, लेकिन जो मेरे साथी पढ़ते थे या मैं मैंने जो प्राइवेट की है पढ़ाई, तो उसमें फाइनेंस जो शब्द था बहुत कम मिलता था कि पैसा कैसे कमाया जाए, पैसे को कैसे कंट्रोल किया जाए, पैसे को कैसे मल्टीप्लाई किया जाए, कैसे प्रॉपर उसकी मैनेजमेंट हो, इसके बारे में कभी भी नहीं बताया जाता था। <clears throat> प्रोफेसर साहब जो होते थे, जो टीचर थे, अच्छे सैलरी भी उनको मिलती थी, तो फिर भी वो उनके पास भी इन बातों का जवाब शायद नहीं होता था, इसलिए नहीं बताते थे, या कोई और कारण छोटा मोटा हो सकता है जो मेरे को समझ नहीं आ रहा। लेकिन स्कूलों कॉलेजों में फाइनेंस के बारे में कुछ नहीं बताया जाता जनरल तौर पर। रॉबर्ट टी कियोसाकी यही कह रहा है कि वहाँ पर नहीं, वहाँ पर सिंपल आपको ये ट्रेनिंग दी जाती है समाज में और स्कूलों कॉलेजों में, आप अच्छे ग्रेड लो, अच्छे ग्रेड लेने के बाद आपको अप्लाई करना है कहीं नौकरी के लिए, उसका फार्म भरना है, फार्म भरने के बाद नौकरी लेनी है और दैट्स ऑल, आपकी लाइफ सेट।
जबकि आपकी लाइफ सेट हो ही नहीं सकती, क्योंकि रॉबर्ट टी कियोसाकी ने अपनी किताब रिच डैड पुअर डैड में कहा है, the job is a temporary solution to a permanent problem. मतलब जॉब जो है टर्म, जो परमानेंट सोल्यूशन का टेम्परेरी सोल्यूशन, टेम्परेरी सोल्यूशन है परमानेंट प्रॉब्लम का। अपनी किताब रिच डैड पुअर डैड में ही उस इस बात के ऊपर उसने जोर दिया। तो उसमें मतलब फाइनेंस की बात तो करी नहीं, और करी नौकरी की बात। नौकरी के बारे में बता दिया कि नौकरी एक ऐसी चीज़ है <clears throat> जो एक लंबी बीमारी के लिए छोटी सी गोली का काम करती है। सो, इसमें सबसे पहले तो यही अबाउट फाइनेंस हो गया। उसके बाद ये कहते हैं मनी फॉर टाइम। भाई हम लोग अपने पैसे, अपने टाइम को ट्रेडिंग कर रहे हैं, टाइम की ट्रेडिंग कर रहे हैं लोगों के साथ कि हम अपना टाइम बेच रहे हैं पैसे के लिए। जबकि होना क्या चाहिए, हमें अपना टाइम बेचना है, पैसे के लिए बेचना है, ठीक है, लेकिन उसमें फ़र्क होना चाहिए कि आपने आपका जो सैलरी है या आपका जो मेहनताना है, आपका जो वेतन है, वो आपके दिए रिजल्ट के ऊपर होना चाहिए, ना कि वो हमें टाइम मतलब नौ से पाँच ये काम कर दिया, नौ से दस ये कर दिया, तो इसमें हमें ये इतना मिल रहा है। हमें होना चाहिए हम नौ से पाँच में कितना काम कर रहे हैं, क्या एफिशिएंसी हमारी, क्या हमारी आउटपुट है, उसके हिसाब से हमें पैसे लेने चाहिए। ये चीज़ स्कूलों में नहीं सिखाई जाती। सेकंड वे, थर्ड रिलेशनशिप या पीपल मैनेजमेंट। छोटी छोटी बातों पे मैंने घरों में लड़ाइयाँ होती देखी हैं, भाई बहनों में लड़ाई होती देखी है, हस्बैंड वाइफ में लड़ाई होती देखी है, या कोई ऐसी आदमी काम कर रहा है, वो पीपल मैनेजमेंट लोगों के साथ अपने रिलेशन ही बढ़िया नहीं कर पा रहा, लोगों से काम नहीं ले पा रहा, लोगों को काम देने के बदले उनको डांटना पड़ रहा है, या कोई अपना ब्लड प्रेशर बढ़ा रहा है, को कभी उनका ब्लड प्रेशर बढ़ा रहा है, उसको एक स्मूथ तरीके से वो मैनेज नहीं कर पा रहा। क्यों नहीं कर पा रहा? क्योंकि स्कूल में ऐसी चीज़ की कोई भी ट्रेनिंग नहीं है। अगला फिर मैंने ये इसमें लिखा है जो सेल्फ एजुकेशन, सेल्फ एजुकेशन के ऊपर कोई जोर नहीं दिया जाता। और हम लोग सभी लोग जानते हैं कि जब तक हमारा सेल्फ एजुकेशन वाला पार्ट कंप्लीट नहीं होगा, हमारा जो ओवरऑल डेवलपमेंट है, जिसको हम सारे पक्षों की विकास बोलते हैं, मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट जो हमारी सर्वपक्षी विकास Punjabi में बोलते हैं, सर्वपक्षी विकास का मतलब हर तरीके से दिमाग को डेवलप होना वो बोलते हैं, वो नहीं हो पाता। उसमें चाहे कम्युनिकेशन स्किल हो, चाहे उसमें स्किल विद पीपल हो, चाहे उसमें मतलब कॉन्फिडेंस की, मतलब आपकी कॉन्फिडेंस के बात हो कि कॉन्फिडेंस आपके पास कितना है कितना नहीं है, तो वो भी नहीं हो पा रहा। <clears throat> मतलब सेल्फ एजुकेशन वहाँ पर नहीं मिलती हमें। अगला जो है रिस्क मैनेजमेंट के बारे में, रिस्क लेने से डराया जाता है कि आपने रिस्क नहीं लेना, आपने गलती नहीं करनी, आपने ये यही बात ठीक है, ये चीज़ें वहाँ सिखाई जाती हैं जो कि आदमी की डेवलपमेंट रोकने के लिए बहुत ही घातक सिद्ध होती हैं। सो दोस्तों, ये सिंपल बातें ये हैं कि ये जो हम इस किताब का जो टाइटल है, if you want to be rich and happy do not go to school, ये बहुत ही बढ़िया किताब, आप पढ़ना चाहो इसको पढ़ लो, मंगवा लो, शायद अमेज़न पर मिल सकती है ये। यदि हुआ तो इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये जो आप इन चीज़ों का ध्यान रखोगे तो ये आपको स्कूल में जो चीज़ें नहीं मिलती वो चीज़ें आपको यदि मिल जाएंगी तो आप लोगों से ज़्यादा तरक्की कर जाओगे। मैं ये नहीं कहना चाहता कि आप स्कूल नहीं जाना, आपने स्कूल जाना है, शिक्षा लेनी है, जितनी भी शिक्षा आपको पर्याप्त चाहिए वो लेनी है, जितनी भी हम शिक्षा ले सकते हैं लेनी है, हंड्रेड परसेंट लेनी है। लेकिन उसके साथ साथ ये जो एक्स्ट्रा सी चीज़ें हैं ये हमारे पास आनी चाहिए, जैसे सेल्फ एजुकेशन है। कोई भी आदमी स्कूली एकेडमिक एजुकेशन के सिर पे प्रधानमंत्री के पद तक नहीं जा सकता, अब्दुल कलाम जी नहीं बन सकते, और बहुत इस तरीके की पर्सनैलिटीज़ हैं जो सिर्फ सेल्फ एजुकेशन, जिन्होंने टाइम को अपने आप पर डिवोट किया, अपने आप पर इन्वेस्ट किया है। इसीलिए मैं कहता हूँ ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है, चाहे आपको कार चलानी है उसकी ट्रेनिंग, बिजनेस करना है उसकी ट्रेनिंग, कोई और आपका जो पैशन है उसकी ट्रेनिंग यदि आप ले लोगे तो आपकी जो काम करने का तरीका है वो बहुत ही बढ़िया हो सकता है और आपकी एफिशिएंसी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकती है। सो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर कर देना, बात ज़रूर करा करो वीडियो के ऊपर, ताकि जो आपके साथी हैं, आपके दोस्त हैं, आपके रिश्तेदार हैं, उनको भी इन बातों का पता लग सके। चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो। कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो। नए टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो भी आप उसमें लिख सकते हो, वो टॉपिक पर वीडियो मैं देने की कोशिश करूँगा। उम्मीद करता हूँ ये टॉपिक एक आम सिंपल टॉपिक है, लेकिन ये किताब के बारे में लोगों को नहीं पता, तो मैंने यही सोचा कि मेरे जो चैनल पर व्यूअर्स हैं तो उनको ज़रूर इस किताब के बारे में पता लग सके, ताकि वो आप और या उनके बच्चों के लिए कोई नई दिशा तैयार कर सके। Thank you very much. मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ।